गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज मैं फिर से आप सभी को हिंदी पढ़ाने के लिए आया हूं। हिंदी में हमारा दूसरा पाठ चल रहा है जिसका शीर्षक है उसने कहा था। प्यारे बच्चों, कल की क्लास में मैंने आप सभी को उसने कहा था का लेखक परिचय करा दिया था, इस प्रकार देखिए चिन्हित है। सारांश को भी समझा दिया था, ठीक है, प्रश्न उत्तर को भी समझा दिया था, ठीक है। इसलिए प्यारे बच्चों, आज हम आप सभी को दूसरे पाठ का व्याख्या को समझाएंगे। व्याख्या को समझाने के बाद वस्तुनिष्ठ प्रश्न को समझा करके आज ही इस अध्याय को मैं समाप्त कर दूंगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, यदि आपने अभी तक हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप अवश्य रूप से हमारे पेड कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। पूरे साल का पांचों विषय का आपको मात्र पंद्रह सौ रुपये लग रहे हैं, जिसमें आपको सभी विषय चैप्टर वाइज पढ़ाए जाएंगे, चैप्टर वाइज लाइव क्लासेस दिए जाएंगे, नोट्स दिए जाएंगे, क्वेश्चन आंसर कराए जाएंगे। क्वेश्चन आंसर में एम वी वी आई और वी वी आई प्रश्न बताए जाएंगे। अक्टूबर के अंत में गैस क्वेश्चन दे करके रिवीजन भी करवाए जाएंगे, अर्थात अक्टूबर के अंत में, ठीक है, सिलेबस को समाप्त करके, समाप्त करने के बाद गैस क्वेश्चन दे करके रिवीजन भी करवाए जाएंगे। यह कोर्स सिर्फ और सिर्फ Bihar Board वाले ऐसे बच्चों के लिए है जो बच्चे कक्षा बारहवीं में आर्ट्स ले रखे हैं और वे 2023 में एग्जाम देंगे, ठीक है। तो यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है सत्तर इकसठ पचास पैंतालीस बावन। अब हम प्यारे बच्चों व्याख्या पर आते हैं। हमारा जो पहला व्याख्या है, इस व्याख्या का पंक्ति कुछ इस प्रकार का है, ठीक है। पंक्ति है, समय के कुछ पहले, समय के सॉरी मृत्यु के मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति साफ हो जाती है। जन्म भर की घटनाएं एक एक करके सामने आती है। सारे दृश्यों के रंग साफ होते हैं। समय की धुंध बिल्कुल उन पर से हट जाती है, ठीक है। प्यारे बच्चों, क्या करना है तो आपको इस लाइन को व्याख्या करना है। क्या करना है तो प्यारे बच्चों आपको व्याख्या करना है, ठीक है। तो पहला तो इसका हम इंट्रो देंगे, तो उत्तर लिख करके कुछ इस प्रकार से इंट्रो देंगे। सर्वप्रथम ये जो पंक्ति है, ये पंक्ति कहाँ से आई है, क्योंकि अनेक पंक्ति है, चूंकि पंक्तियाँ हो गया, तो अनेक ये जो पंक्ति है कहाँ से आया है, तो हमको लिखना है कुछ उत्तर में इस प्रकार से। पर ये प्रस्तुत पंक्तियाँ, चूँकि बहुत सारा पंक्ति है, तो प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो के, यानी कि आपका जो हिंदी का किताब है जिसका नाम क्या है, दिगंत भाग दो, हिंदी का किताब है, इसलिए दिगंत भाग दो के उसने कहा था पाठ से ली गई है। कहाँ से ली गई है तो प्यारे बच्चों उसने कहा था पाठ से ली गई है, ठीक है।
जिनके लेखक चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। कौन है प्यारे बच्चों लेखक? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। इतना लिख दीजिएगा तो कम से कम एक नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर पैराग्राफ चेंज करके हम इस लाइन को क्या करेंगे तो प्यारे बच्चों डील करेंगे, ठीक है। तो देखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में मानव जीवन की प्रवृत्तियों का मनोवैज्ञानिक विश्लेषण अत्यंत सफलतापूर्वक किया गया है। अर्थात ये जो लाइन है, इस लाइन में मनोवैज्ञानिक विश्लेषण आपको किया गया है। किसके द्वारा? तो प्यारे बच्चों चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी इस लाइन के माध्यम से बताना चाहते हैं कि जब लोग मरने वाला होता है यानी मृत्यु निकट होती है तो जो स्मृति है वो साफ हो जाती है। अर्थात कहने के तात अर्थात कहने का तात्पर्य है जो स्मरण शक्ति है वह स्मरण शक्ति काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसे जन्म भर की एक एक घटना याद आने लगती है। जैसे लहना सिंह को याद आती है कि किस प्रकार बचपन में लड़की को तेरी कुटमाई हो गई कह के चिढ़ाया करता था, ठीक है। उसके बाद विद्वान लेखक ने यह बताने का प्रयास किया है कि मृत्यु के कुछ समय पूर्व मानव की स्मरण शक्ति अत्यंत स्पष्ट हो जाती है। तो प्यारे बच्चों स्पष्ट कैसे हो जाती है? क्योंकि स्मरण जो शक्ति होता है वह शक्ति काफ़ी आपको बढ़ जाता है, ठीक है। उसे अपने विगत जीवन यानी कि बीता हुआ जीवन, ठीक है, विगत जीवन की समस्त घटनाएं स्मृति सहज हो जाती है। कैसे हो जाती है? तो प्यारे बच्चों सहज हो जाती है। अतीत के चित्र उनके नेत्र के सामने चलचित्र यानी कि नाचने, चलचित्र मतलब, मतलब क्या, नाचने लगता है, चलचित्र की भांति नाचने लगता है, ठीक है। उस पर जमी हुई समय की धुंध हट जाती है, यानी कि एक ऐसा धुंध जो यानी कि बीता हुआ समय जो कि कभी याद नहीं आता है, लेकिन मरते समय वह जो धुंध होता है वो हट जाता है, जिससे जो मेन मेन जो घटना घटित होता है, जैसे लड़की को छेड़ना, ठीक है, आ, लड़की जब बड़े हो जाती है उनसे बातें करना, उनको वचन देना, एक एक करके वह याद आती है, ठीक है, तथा वह उन्हें सहज ढंग से देख एवं अनुभव कर सकता है, ठीक है। गुलेरी ने उक्त तथ्य इस संदर्भ में प्रस्तुत किए हैं। लहना सिंह युद्ध क्षेत्र में गोलीबारी से घायल होकर चिंतनीय स्थिति में लेटा हुआ है। किस स्थिति में लेटा हुआ है प्यारे बच्चों? तो आपको चिंतनीय स्थिति में लेटा हुआ है, ठीक है। उस समय अपने बीते दिनों की स्मृतियों उनके मानस पटल को झकझोरने लगती है। क्या करने लगती है? तो प्यारे बच्चों आपको झकझोरने लगती है, ठीक है। पास में बैठे वजीरा सिंह को सारी बातें कहना प्रारंभ करता है, यानी पास में जो वजीरा सिंह जो बैठा होता है वो एक एक करके वजीरा सिंह से सारी बात आपको कहता है, ठीक है। यानी कि किस प्रकार मैं लड़की को बचपन में आपको छेड़ा करता था, तेरी कुड़माई हो गई, तेरी कुड़माई हो गई। लड़की जब बोलती है हाँ मेरी शादी हो गई, तो लड़का किस प्रकार गुस्सा करता है, चीखता है, चिल्लाता है, मिट्टी में लेटता है, कुत्ते को ढेपा मारता है, एक व्यक्ति को मोड़ी में धकेल देता है। तो एक एक बात जो है वो बेचारा वजीरा सिंह को बताता है और एक और बात बताता है अपना भतीजा के बारे में कि जितना बड़ा मेरा भतीजा उतना बड़ा आम का पेड़ है, ठीक है। इस प्रकार से वह क्या करता है तो आपको बताता है, ठीक है। फिर से पैराग्राफ चेंज करके हमें लिखना है। इस प्रकार प्रस्तुत पंक्तियों में मृत्यु के समय में मानव मन की स्वाभाविक प्रक्रिया का वर्णन है, अतः लेखक की यह मनोवैज्ञानिक सोच है। यह कैसा सोच है लेखक का? तो प्यारे बच्चों आपको मनोवैज्ञानिक सोच है। मनोवैज्ञानिक क्या सोच है कि मनोवैज्ञानिक सोच है कि मृत्यु निकट आने पर प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन के अतीत के क्षण, कैसा क्षण तो प्यारे बच्चों, अतीत के क्षण साकार एवं अस्पष्ट परिलक्षित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? अस्पष्ट परिलक्षित हो जाते हैं। कहने का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति मरने वाला होता है, वो जान रहा होता है कि मैं अब मरने वाला हूँ, इसलिए जो जन्म भर का जितना भी जो मेन मेन घटना होता है वो एक एक घटना सामने उभर आती है, सामने चलचित्र की भांति नाचने लगती है, उसे एक एक करके वह चीज़ स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता है और अंत अंत में उसका आंख क्या हो क्या हो जाता है तो बंद हो जाता है, अर्थात कहने का तात्पर्य उनका मृत्यु हो जाता है। इस प्रकार इस पंक्तियों के माध्यम से जो लेखक हैं पंडित, ये पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी, वह लहना सिंह के मरणासन स्थिति को देख करके मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को बताते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आपका जो आपका प्रथम व्याख्या है, यह प्रथम व्याख्या समाप्त हो चुका है, इसलिए अब हम आते हैं दूसरे व्याख्या पे। आपका जो लाइन है, ये दूसरा जो लाइन है, बिना फेरे घोड़ा बिगड़े बिना लड़े सिपाही, यह व्याख्या आपको पाठ्य पुस्तक में नहीं होगा, यानी किताब में यह व्याख्या नहीं होगा, लेकिन आपके एग्जाम में यह प्रश्न, यह व्याख्या आता है, इसलिए मैंने इस प्रश्न को क्या किया तो प्यारे बच्चों ऐड कर दिया है, ठीक है। Bihar Board में कई बार यह पूछे जाते हैं। तो इसी प्रकार से इस लाइन को हम लोग इंट्रो में कुछ इसी प्रकार से लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति, चूंकि एक ही पंक्ति है, प्रस्तुत पंक्ति हमारी पाठ हमारे पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो के उसने कहा था पाठ से ली गई है, जिनके लेखक पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। कम से कम इतना यदि लिख देते हैं तो आपको एक नंबर दे ही देगा। और ये लाइन काफ़ी आसान लाइन है कि जो कि जो भी लाइन है कहाँ से लिया गया है, आपके किताब से लिए, लिया गया दिगंत भाग दो, ये तो पता ही होगा, ठीक है।
फिर किताब में से कौन से पार्ट से, तो उसने कहा था पार्ट से लिया गया, जिनके लेखक पंडित चंद्र शर्मा आपका गुलेरी जी है, ठीक है। फिर पैराग्राफ चेंज करके आपको लिखना है, जर्मन सेना से मोर्चा लेने वाली, यानी जर्मन सेना से मोर्चा लेने वाली ब्रिटिश सेना में कार्यरत जमादार लहना सिंह, यह यह क्या, यह उक्त है। यानी कि ये जो लाइन जो बोलता है, बिना फेरे घोड़ा बिगड़े बिना लड़े सिपाही, यह लाइन बोलता है लहना सिंह। लहना सिंह जो कि एक जमादार रहता है ब्रिटिश सेना में, और ब्रिटिश सेना के तरफ से लहना सिंह ब्रिटिश सेना के तरफ से फ्रांस की भूमि पर जर्मनी देश से लड़ रहा होता है। किससे लड़ रहा होता है? जर्मनी देश से, क्योंकि जर्मन सैनिकों ने फ्रांस की भूमि पर हमला कर दिया था, धावा बोल दिया था। इसलिए चूंकि भारत उस टाइम गुलाम था, तो गुलाम किसका था? ब्रिटेन का, तो अंग्रेज का था। अंग्रेज भारतीय सैनिकों को उठा करके फ्रांस की भूमि पर छोड़ देता था जर्मन सैनिकों से लड़ने के लिए। तो मोर्चा लेना यानी युद्ध करना, तो जर्मन सेना से मोर्चा ले, लेना यानी कि वो युद्ध कर रहा है, ठीक है। युद्ध करने वाली ब्रिटिश सेना, यानी ब्रिटिश सेना में कौन, तो खुद ही आपको लहना सिंह था, ठीक है। सेना में कार्यरत जमादार लहना सिंह की यह उक्ति है, यानी कि यह बोला गया है, ठीक है। उसके शरीर की रगों में युद्ध करने की आतुरता है। क्या है? तो आतुरता है, क्योंकि हुआ क्या था, बेचारा लहना सिंह खंदक में पड़े पड़े बोर हो गया था। उसका जो हड्डी है, हड्डी अकड़ गया था, हड्डी में जाड़ा धस गया था। क्या धस गया था? जाड़ा धस गया था। इसलिए लहना सिंह बोलता है, एक दो धावा हो जाता तो शरीर में क्या हो जाता, तो गर्मी आ जाता। लेकिन उच्च अधिकारी जो लप्टन साहब है वो अनुमति ही नहीं देते हैं। इस प्रकार से मैंने आप सभी को काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया था, ठीक है। वह चाहता है कि उसके उच्च अधिकारी उसके साथ तैनात सैनिकों को शत्रु पर आक्रमण करने की अनुमति दे दे। अनुमति कौन? तो लप्टन साहब जो है अनुमति दे दे, ठीक है। लेकिन लप्टन साहब नहीं देते हैं अनुमति। मोर्चे पर निष्क्रिय डटे रहने से वह क्षुब्ध है, ठीक है। अतः उसका कथन है कि घोड़े को, यहाँ पर तेरे नहीं फेरे होगा, घोड़े को फेरे बिना वह बिगड़ जाता है। जिस प्रकार घोड़े को नहीं फेरिएगा तो वह क्या होता है, बिगड़ जाता है, अर्थात कुंद हो जाता है, शिथिल हो जाता है। तथा बिना युद्ध किए, इसी प्रकार बिना युद्ध किए सिपाही की क्षमता कुंद हो जाती है, यानी कि घट जाती है। सिपाही का जो क्षमता होता है वह क्षमता क्या हो जाता है, तो प्यारे बच्चों आपको कम हो जाता है, ठीक है।
इसलिए लहना सिंह आपको कहता है, बिना फेरे घोड़ा बिगड़े, बिना लड़े सिपाही। अर्थात कहने का मतलब है कि घोड़ा को नहीं फेरेगा, घोड़ा को नहीं फेरिएगा तो घोड़ा क्या होगा, घोड़ा बिगड़ जाएगा, यानी घोड़ा स्थिर हो जाएगा, आलसी हो जाएगा। उसी प्रकार सिपाही यदि नहीं लड़ेगा, सिपाही का शक्ति कुंद हो जाएगा, यानी कम जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। इसलिए लहना सिंह क्या करना चाहता है, तो युद्ध करने के लिए आतुर रहता है। पैराग्राफ चेंज करके फिर हम इस व्याख्या को अंत करेंगे। इस प्रकार उपर्युक्त गद्यांश में, गद्यांश के जगह आप पंक्ति भी लिख सकते हैं। इस प्रकार उपर्युक्त गद्यांश में यानी ऊपर दिए गए गद्यांश में एक सैनिक की मानसिकता सशक्त निरूपण है, यानी एक जो सैनिक होता है उसका मानसिकता क्या होता है, तो सैनिक का मानसिकता ही होता है लड़ना, ठीक है। उसकी भुजाएं युद्ध करने हेतु फड़कती है, यानी फड़फड़ा रहा है उसका भुजा, ठीक है, तथा वह अपने शौर्य का प्रदर्शन करना चाहता है। शौर्य मतलब अपने शक्ति का, ठीक है, तथा अपने शक्ति का वह प्रदर्शन करना चाहता है, क्योंकि लहना सिंह खंदक में पड़े पड़े क्या हो गया, हड्डी में जाड़ा धस गया है, ठीक है, यानी शिथिल हो गया है, वह लड़ने के लिए आतुर है, ठीक है, फड़फड़ा रहा है, क्योंकि वह अपना प्रदर्शन करना चाहता है या अपना शक्ति दिखाना चाहता है कि मैं कितना मार दूँ। यहाँ तक वो तक कहा भी था कि यदि लेफ्टिनेंट साहब ये आपको अनुमति दे दे तो जर्मन सेना को बर्लिन तक खदेड़ देंगे। कहाँ तक खदेड़ देंगे? बर्लिन, जो कि जर्मनी का राजधानी है, कैपिटल है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आपका जो दूसरा व्याख्या है, यह दूसरा व्याख्या आपका समाप्त होता है। इसलिए अब हम आते हैं तीसरे व्याख्या पे। अब तीसरे व्याख्या पे ये जो लाइन है, अब के हार में यह आम खूब फलेगा, चाचा भतीजा दोनों यहीं बैठकर आम खाना, जितना बड़ा तेरा भतीजा है उतना ही यह आम है, जिस महीने उसका जन्म हुआ था उसी महीने मैंने इसे लगाया था। अब ये जो लाइन है प्यारे बच्चों, यह लाइन आपको लहना सिंह बोलता है। कौन बोलता है? तो लहना सिंह। कब कब बोलता है? जब लहना सिंह मरने वाला होता है, ठीक है, मरने वाला होता है, वजीरा सिंह के अपना सर गोद में लेटाया होता है, तो मरनासन की स्थिति में लहना सिंह बड़बड़ाता है, यानी कि मरने वाला होता है, कुछ से कुछ जैसे बोलता है। तो लहना सिंह जो है वजीरा सिंह को एक बात याद दिलाता है। जैसे मान के चलो बचपन का स्मृति साफ हो जाती है तो क्या होता है, एक एक जन्म भर की घटना याद आती है। जैसे लड़की को छेड़ना, अब हमेशा लड़की का ही तो बात नहीं याद आएगा, कुछ परिवार को भी आएगा। तो उसी प्रकार लहना सिंह का जो परिवार है एक खास संबंध के बारे में आपको बताते हैं।
लहना सिंह का एक भतीजा होता है। कौन होता है? भतीजा। वो अपने भतीजा कीतर सिंह जो होता है, कीतर सिंह के बारे में वह आपको बताता है। वो लहना सिंह कहता है कि जब कीतर का जब जन्म हुआ था, यानी जब उसका जब भतीजा का जब जन्म हुआ था, तो उसी दिन वह आम का पेड़ लगाया था। अर्थात जिस दिन भतीजा का जन्म हुआ उसी दिन आम का पेड़ लगाया। तो जितना बड़ा भतीजा होगा उतना ही बड़ा क्या होगा, आम का पेड़ होगा। यानी जिस उम्र का आम का पेड़ है उसी उम्र का उसका भतीजा है। तो अब के हार में जो आम है, आम खूब फलेगा, यानी आम इतना फलेगा कि पूरा जो बगीचा है, बगीचा आम से भर जाएगा। लेकिन दुख की बात यह है कि वह आम का रस लहना सिंह चख नहीं सकेगा। इसलिए लहना सिंह कहता है कि तुम जब घर जाना तो चाचा भतीजा, यानी तुम और भतीजा दोनों साथ मिल करके बैठकर आम खूब खाना, उस आम का स्वाद लेना। यह बात आपको लहना सिंह आपको बोलता है मरनासन की स्थिति में। समझ गए? तो उत्तर किस प्रकार से प्यारे बच्चों आपको लिखना है, तो उत्तर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो के उसने कहा था शीर्षक पाठ से ली गई है, जिनके लेखक पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। कौन है तो प्यारे बच्चों? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। ठीक है, अब वो पैराग्राफ चेंज करके फिर आपको मेन पॉइंट आपको लिखना है। ब्रिटिश सेना में कार्यरत जमादार लहना सिंह द्वारा एक अन्य सैनिक वजीरा सिंह, दूसरा सैनिक कौन था पहले बच्चों? वजीरा सिंह से उक्त बातें कही गई है। यानी बातचीत के दरमियान यह बात वजीरा सिंह को लहना सिंह आपको कहता है। क्या कहता है? लहना सिंह युद्ध में घायल होकर मरणासन स्थिति में, यानी कि मरने वाला है, मरणासन की स्थिति में लहना सिंह है, क्योंकि लहना सिंह को गोली लग जाता है, जमीन में गिर जाता है। ठीक है, काफ़ी जहाँ गोली लगता है वहाँ से खून काफ़ी बहता है, इसलिए मरणासन की स्थिति में है। वजीरा सिंह उसकी सेवा में लगा हुआ है। उस समय लहना सिंह के मन स्थिति सामान्य नहीं है, यानी जो मन का जो स्थिति है वह सामान्य नहीं है, बल्कि बड़बड़ा रहा है इस प्रकार से। विगत स्मृतियां उनके मानस पटल पर अंकित है, पाठ नहीं होगा पटल होगा, पटल पर अंकित है, सुधार कर लीजिएगा। ठीक है, पटल पर अंकित है। संभवतः वह अपने बगीचे में लगाए आम के वृक्ष की चर्चा कर रहा है। ठीक है, कौन? तो लहना सिंह चर्चा कर रहा है। वह वजीरा से कहता है कि इस वर्ष आम के वृक्ष में काफ़ी आम फलेगा। क्या फलेगा? काफ़ी ज़्यादा आम फलेगा। उसका आम का बगीचा आम से भर जाएगा, इतना आम फलेगा कि पूरा बगीचा आम से भर जाएगा। यह तो जीवित नहीं रहेगा, अर्थात लहना सिंह तो जीवित नहीं रहेगा, किंतु वजीरा अपने भतीजे के साथ बैठकर आम का रसवादन कर सकेगा, यानी रस का आनंद स्वाद ले सकेगा। ठीक है, उसे अपने आम के वृक्ष की आयु याद आ रही है, यानी आम का पेड़ कब लगाया यह याद आ रही है। किसको याद आ रही है? तो प्यारे बच्चों लहना सिंह को याद आ रही है। इसलिए वह कहता है कि जितना बड़ा तुम्हारा भतीजा है, कौन है? तो जितना बड़ा तुम्हारा भतीजा है उतना ही बड़ा आम का वृक्ष भी है। अर्थात दोनों एक ही एज का है, आम का पेड़ और भतीजा, यानी कि जब जन्म हुआ तभी लगाया, ठीक है। ऐसा प्रतीत होता है कि भतीजे के परिवार से लहने के गहरे संबंध है। क्या है? तो प्यारे बच्चों गहरा आपका संबंध है, ठीक है। इसलिए वह आम के वृक्ष की आयु को भतीजा की आयु के बराबर बता रहा है, ठीक है। अब पैराग्राफ चेंज करके इस व्याख्या को अंत करेंगे। इस प्रकार विद्वान लेखक ने एक मरणासन व्यक्ति की मनोदशा का अत्यंत स्वाभाविक चित्रण किया है, ठीक है। लहना सिंह की मानसिक स्थिति वैसे ही हो गई है, धन के साथ मन भी आहत है। गुलेरी जी ने इसकी मनोवैज्ञानिक विवेचना बड़ी सफलता से किया, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से आपको किया, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आपका तीसरा व्याख्या समाप्त होता है, इसलिए अब हम चौथे व्याख्या पर आते हैं। चौथा जो आपका व्याख्या है, और अब घर जाओ तो कह देना उसने मुझे मुझे जो उसने कहा था वह मैंने कर दिया, ठीक है। और अब घर जाओ तो कह देना मुझे जो उसने कहा था वह मैंने कर दिया। मुझे जो उसने कौन कहा था? लड़की कहा था सूबेदार ने कि युद्ध में लाम पर जा रहे हो लहना जी, तुम भी जा रहे हो, मेरा पति जा रहा है, मेरा बेटा भी जा रहा है, मेरा तो भाग फूट गया, ठीक है। एक के गो बेटा बचा है बोधा, पहली बार युद्ध पे जा रहा है, तुम युद्ध पर बोधा को और मेरा पति हजारा सिंह को प्राण की रक्षा करना। तो लहना सिंह अपना जान जोखिम पर डाल करके, यानी गोली खा करके उसके पुत्र और पति का क्या किया, तो रक्षा किया, यानी वचन वध रहा। तो वही बताता है, वजीरा को कहता है, मरे मरे जब मरने वाला होता है तो वजीरा को भी कहता है कि वजीरा जब तुम सूबेदारनी के पास जाओगे तो बोल देना उसने जो कहा था वो मैंने कर दिया। अर्थात सूबेदारनी ने क्या कहा था, पति और पुत्र की रक्षा करना, तो बेचारा लहना सिंह आपको कह दिया, ठीक है, कर दिया। तो व्याख्या आपको कुछ इस प्रकार से करना है। प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो के उसने कहा था पाठ से ले गई है, जिनके लेखक पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। कौन है? तो प्यारे बच्चे पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। जब लहना सिंह मरणासन स्थिति में है, कैसा स्थिति में? तो प्यारे बच्चों मरणासन स्थिति में है।
शत्रुओं की गोलियां शरीर में लगी हुई है, यानी जो जर्मन सैनिक था उसका गोली लगा हुआ है। उसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया, जो मानसिक संतुलन है वो बिगड़ गया, बिगड़ने के बाद वो बड़बड़ा रहा है। बीते हुए दिन की स्मृतियां उसे झकझोर रही है। ऐसी स्थिति में वह वजीरा सिंह से कहता है कि वह जब घर जाएगा तो उस सूबेदारनी को कह देना कि लहना सिंह को उसने जो कहा था उसने वह कर दिया। उसने वह क्या किया तो प्यारे बच्चों कर दिया। अर्थात अर्थ अर्थ नहीं, यहाँ पर अर्थात होगा, अर्थात उसने सूबेदार सूबेदार हजारा सिंह एवं उसके पुत्र बोधा सिंह के प्राणों की रक्षा अपने जीवन का बलिदान कर किया। क्या कैसे किया? तो अपने जीवन का बलिदान दे करके किया। उसने अपने वचन का पालन किया। क्या किया था प्यारे बच्चों? उसने अपने वचन का पालन किया। ठीक है, तो ऐसा होता है प्यार, इसे कहते हैं सच्चा प्यार। ठीक है, तो प्यारे बच्चों प्यार क्या होता है? तो प्यार ऐसा प्यार होना चाहिए। जो सूबेदारनी जैसे लहना सिंह को जो बोल दी तो लहना सिंह ने क्या किया? मरते दम तक उस बात को अमल किया, है कि नहीं? तो इसलिए कहा जाता है, मतलब ये हो गया आपका सच्चा प्यार हो गया, ठीक है ना। तो इसी प्रकार इसका अंत हम करेंगे। इस प्रकार विद्वान लेखक ने यहाँ पर लहना सिंह के उदार चरित्र का वर्णन किया है। लहना सिंह ने उच्च जीवन सिद्धांतों के पालन का आदर्श प्रस्तुत किया है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर आपका जो व्याख्या है यह व्याख्या समाप्त होता है। इसलिए अब हम आते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न पे। आपका जो मुख्य मुख्य वस्तुनिष्ठ प्रश्न है बस मैंने वही दिया, मात्र सोलह वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपको दिया है। ठीक है, चलिए पहला आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है? तो उत्तर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। नेक्स्ट है, उसने कहा था कैसी कहानी है? तो युद्ध विरोधी कहानी है। ठीक है, नेक्स्ट है, कीरत सिंह कौन था? तो उत्तर हो जाएगा लहना सिंह का भतीजा था। ठीक है, नेक्स्ट है, हिंदी की पहली श्रेष्ठ कहानी कौन सी है? तो प्यारे बच्चों उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा उसने कहा था। नेक्स्ट है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी किस युग के कहानीकार है? उत्तर क्या हो जाएगा? प्रेमचंद्र युग के। नेक्स्ट है, गद्य का विकास किस काल में हुआ? उत्तर क्या हो जाएगा? आधुनिक काल में हुआ। नेक्स्ट है, उसने कहा था कहानी कितने भाग में बटी हुई है? उत्तर क्या हो जाएगा? पांच भागों में बटी हुई है और तीन भागों में युद्ध का वर्णन है। नेक्स्ट है, किसी कहानी को महान कौन बनाता है? तो प्यारे बच्चों उद्देश्य, उत्तर क्या हो जाएगा? कहानी की उद्देश्य। नेक्स्ट है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी कौन सी है? तो बेचारा पूरे जीवन काल में तीनों को कहानी लिखा, एक उसने कहा था सुखमय जीवन बुद्धू का कांटा, उत्तर क्या हो जाएगा? उसने कहा था। नेक्स्ट है, चंद्रधर शर्मा जी का जन्म कब हुआ? सात जुलाई अठारह सौ तिरासी को जन, को जन्म हुआ। नेक्स्ट है, लड़का और लड़की पहली बार कहाँ पर मिले? उत्तर क्या हो जाएगा? दुकान पर, यानी ठीक है, दुकान पर मिले। नेक्स्ट है, बचपन में लहना सिंह लड़की को बार बार क्या प्रश्न करता था? उत्तर क्या हो जाएगा? तेरी कुड़माई हो गई, यही बार बार प्रश्न करता था। नेक्स्ट है, लहना सिंह अपना कमल किसे ओढ़ाता है? उत्तर क्या हो जाएगा? बोडा सिंह को ओढ़ाता है। इसके लिए अलाव भी जला देता है, पहरा भी देता है, काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने आप सभी को बताया था। नेक्स्ट है, लप, ये लपटन साहब सूबेदार को कितने आदमी खंदक में छोड़कर जाने को कहा कहा है? उत्तर क्या हो जाएगा? दस। नेक्स्ट है, लहना सिंह लपटन साहब के साथ किस जिले में शिकार करने गया था? उत्तर क्या हो जाएगा? जगाधरी। नेक्स्ट है, खाई में कितने जर्मनों ने हमला किया था? उत्तर क्या हो जाएगा? सत्तर। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी हो गया, वस्तुनिष्ठ मैंने करा दिया, व्याख्या करा दिया, सारांश करा दिया, लेखक परिचय, प्रश्न उत्तर प्यारे बच्चों मैंने आपको करा दिया, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, यदि आप हमारे पेड कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से इस नंबर पर कॉल करें और कॉल करने के बाद हमारे पेड कोर्स में ज्वाइन कर लें। धन्यवाद।